यूं तो जीवन की आवश्यकताएं कितनी हैं, इसकी कोई सीमा या कसौटी नहीं है। मनुष्य की कुछ आवश्यकताएं अनिवार्य होती हैं, कुछ साधारण और कुछ बहुत ही आवश्यक। अपनी आर्थिक स्थिति को देखकर ही ऐसी व्यवस्था बनानी चाहिए कि अनिवार्य आवश्यकताओं की पूर्ति पहले हो और फिर दूसरी आवश्यकताएं पूरी हों। बहुत से लोग धन की उपयोगिता झूठी शान शौकत, दिखावा, fashion परस्ती एवं दुर्व्यसनों की पूर्ति में ही समझते हैं। ऐसा करना उनके लिए तो हानिकारक है ही, समाज के लिए भी हानिकारक होता है, क्योंकि गरीब लोग जिनके पास अनिवार्य आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए धन नहीं होता, वे ऐसे शान शौकत, दिखावे और fashion परस्ती को बड़प्पन समझते हैं और पर्याप्त धन साधन न होने पर दूसरों से ईर्ष्या रखते हैं। अपव्यय के कारण बर्बाद हुए समृद्ध परिवारों के भी अनेक उदाहरण हैं। अपव्यय का एकमात्र कारण ही हमारी आर्थिक दुर्दशा है। धन को हमने झूठी शान शौकत की पूर्ति का साधन मान लिया है, जो केवल मनुष्य का थोथापन ही है। अच्छा तो यह है कि अपने पास इतना पैसा हो कि आवश्यकता पूर्ति के बाद कुछ बचे तो आड़े वक्त काम आए या किसी और कार्य में लगाया जा सके। यह मानना भूल है कि जितनी शान शौकत का प्रदर्शन करेंगे, जितने ठाट बाट से रहेंगे और अपनी आवश्यकताओं को जितना अधिक बढ़ा लेंगे, लोग हमें उतना ही सुखी समझेंगे। लोग भले ही समझने लगे कि आप सुखी हैं, पर इन व्यर्थ की आवश्यकताओं को बढ़ा लेने से जो आर्थिक परेशानियां खड़ी हो जाती हैं, वे हमें बड़ी बुरी तरह दुखी और सतर्क कर देती हैं। ये कृत्रिम आवश्यकताएं ऐसा दुर्गुण है जिससे मनुष्य अपने पैरों पर अपने आप कुल्हाड़ी मारता है। इससे आर्थिक कठिनाइयां तो आती ही हैं, साथ ही व्यक्तिगत और परिवार की उन्नति में भी बाधा पड़ती है। fashion के व्यसन से आज सभी ग्रस्त हैं। fashion बढ़ाने के कारण न केवल अपव्यय हो रहा है, बल्कि अंग प्रदर्शन fashion का अंग बन गया है और हमारे नैतिक मूल्यों पर इसका बड़ा गहरा असर पड़ रहा है। परिवार में झगड़े, कटुता, बुराइयां इस धन के लालच और लालसा के कारण ही पनपती जा रही है।
विद्यार्थी वर्ग इससे अछूता नहीं बचा है, बल्कि उसमें fashion और दिखावे की लालसा बड़ी विकृत होती जा रही है। माँ बाप जो अपने बच्चे के लिए fashion की पूर्ति नहीं कर सकते, उनकी बुरी आदतों की पूर्ति के लिए पैसा नहीं दे सकते, वे बच्चों की निगाह में गिरे हुए हैं या फिर आर्थिक संकट का सामना कर रहे हैं। पंडित shriram sharma acharya. जय गुरुदेव।